अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उन लोगों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है जो लोग सऊदी अरबिया में अभी रहते हैं। इसके अलावा अगर आप सऊदी अरब में जाना चाहते हो तो ये वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप सऊदी में किसी भी जगह मजरा में जाते हो तो वहां पर आपको क्या-क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, इसके साथ आपकी कितनी सैलरी होगी और क्या बोलकर लोग इंडिया से बाकी कंट्री से सऊदी अरब में लेकर जाते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दें कि आपको बोला जाता है वीज़ा देने से पहले कि आप सऊदी अरब में मजरा में जाएंगे, मतलब खेती में जाएंगे, और आप ये सोचते हैं कि वहाँ पर खेती काम जिस तरह से इंडिया में होता है उसी तरीके से वहाँ होता होगा। होता तो सेम है, लेकिन वहाँ पर दिक्कत क्या है वो समझना आपको बेहद ज़रूरी है। होता क्या है कि जब आप सऊदी अरब में पहुंच जाते हो, किसी भी तरीके एजेंट आपको वहां पर लेकर जाता है, तो वहां पर क्या होता है कि आपको सुबह में मतलब छः बजे या पाँच बजे उठाया जाता है, उठकर फिर आपको मजरा में लगा दिया जाता है काम पर। अब डिपेंड होता है कि अगर आपके वहाँ ज़्यादा लोग हैं तो आप टाइम पर काम करेंगे, अगर कम लोग हैं तो आपको और भी ज़्यादा टाइम तक काम करना पड़ सकता है। अगर वहाँ पर कुछ भी पैकिंग हुआ या लादने का काम हुआ तो और भी ज़्यादा टाइम लग सकता है, जैसे कि रात में हो सकता है सात आठ छः कुछ इस तरह से टाइम हो सकता है, लेकिन ऐसा डेली नहीं होता है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि ज़्यादा यहाँ पर दिक्कत क्या है। ज़्यादा दिक्कत यही है कि जब आप इस काम में जाएंगे तो वहाँ पर आपके ऊपर धूप ज़्यादा पड़ने वाली है। मतलब ये है कि वहाँ पर जो धूप है वो लगभग साठ सेल्सियस तक जाती है, तो ये आप ध्यान रखें, इससे भी ज़्यादा कम हो सकता है। ये डिपेंड होता है कि मौसम किस तरह से है। इसके अलावा वहाँ पर जो सैलरी होती है वो भी काफ़ी कम होती, बहुत ज़्यादा नहीं होती है। ये मान के चलिए कि इंडियन रुपीज़ में लगभग पच्चीस हज़ार के करीब आपको शुरुआती दौर में दिया जाएगा। इसके अलावा अगर वहाँ पर बात कर लें और क्या दिक्कत है, तो वहाँ पर और ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है, खाने पीने की कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ यही दो दिक्कत है। इसके अलावा आप वहां से कहीं घूमने के लिए नहीं जा सकते हो कि इधर उधर जाने का, क्योंकि कंपनी के थ्रू तो आप जा सकते हो, लेकिन अगर आप घर में कोई कपिल आपका रखा हुआ है किसी भी मजरा में तो वहां पर आप घूमने के लिए नहीं जा सकते हो, ये आप ध्यान रखें। दोस्तों, अगली अपडेट सऊदी के गृह मंत्रालय की तरफ से, मतलब जिसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए, क्योंकि सऊदी अरब में अभी तीन बेटियों का सिर कलम करने की वजह से एक सऊदी नागरिक का भी सिर कलम कर दिया गया। मतलब जो अपडेट दिया गया है उसके अनुसार इस आदमी ने, जो सऊदी नागरिक है, उसने चाकू से छः साल की बच्ची, चार साल और दो साल की बच्ची, इन तीनों का गला काटकर हत्या कर दिया है। लेकिन सरकार ने माफ नहीं किया, डायरेक्ट उसको भी गला काटने का आदेश दे दिया है। दोस्तों, अगली अपडेट सऊदी की है और ये अभी-अभी गृह मंत्रालय की तरफ से जानकारी दी गई है कि दम्माम शहर में एक व्यक्ति ने अपनी पत्नी की हत्या कर दी है। उसके जवाबी कार्रवाई में सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से कहा गया है कि उसको मौत की सजा दी जाए। तो यहाँ पर अगर कोई भी उल्लंघन करता है, क्योंकि काफ़ी लोग इस तरह की गलती करते हैं और ये सोचते हैं कि हम रहेंगे, तो ऐसा नहीं है, सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से आपको बख्शा नहीं जाएगा।